हेलो स्टुडेंट्स आज हम करेंगे 6.1 एक्सरसाइज जो आपकी कैलकुलस की ठीक है उससे डिलेटिल कुछ कोशन है हमें बताने हैं जैसे सिंगुलर पॉइंट है इसकी डेफिनेशन जो है वो मैंने आपको बता दिती ठीक है आप देखो यह हमें क्या निकालना है नेचर सिंगुलर पॉइंट के अंदर अब हम नेचर ओफ औरीजन बताएंगे तो वह कैसे होता है जो नेचर ओफ औरीजन के लिए कौश्ट जो होगा ना वह हमें क्या निकलना पड़ेगा लोवर टर्म निकालनी है ठीक है सबसे पहले हमें क्या देखना पड़ेगा कि इसके अं लोवेश्το डिग्री टर्म जो है मतले लोवयस्ट डिग्री टर्म इसे फूल पॉर्म इसके लख दी जाती हूंर हो बताती जाओंगी देखो मैं क्या करोंगी वाइका स्केर श क्रूस फूस्ब एकस का स्केर इसको एक तरफ ले आपती है, y² a² प्लस y² x का स्केर, माइनस x² a² प्लस में x की पावर 4, आप देखो lowest degree किसकी है, यहां देखो y की स्केर है, यहां y की स्केर, यहां y की स्केर, दिकना हुआ अब, 4 हो गई, दोनों को add करना है, ठीक है, दोनों की क्या हो गई, 4 हो गई, यहां के x का स्केर है, यह वाली जो ने, यह वाली तो constant हो गई, ठीक है, इसकी पावर को हम include नहीं करेंगे, लेकिन जो variable है, जैसे x, y है, उनकी जो total power होगी ना, उसको लेके चलना है, जैसे यहां पर y की 4 है, यहां पर यह दो मिलाका कितनी हो गई, यह तो y की 2 है, यह 4 हो गई, यह कितनी है, 2 है, यह 4 हो गई, देखो यह तो बड़ी हो गई, छोटी कमसी है, यह दोनों है, तो हम क्या लेंगे, y का square, a square, minus में, x square, a square, हम सिर्फ और सिर्फ इसी term को लेंगे, क्योंकि मैंने क्या ली है, हम लेंगे, यहां लेंगे, यहां लेंगे, दो चाहिए, take, lowest degree term, ठीक है, हो गई, clear, तो अब देखो, हम क्या करते है, a का square, अब इसमें से common relative, क्या बचा, y square, minus में, x का square, is equal to 0, ठीक है, हो गए, clear, आप देखो, y square, minus में, x का square, is equal to 0, अब a square, उदर चला जाएगा, तो y square, is equal to x का square हो गया, तो y is equal to, में, एक बार, तो plus का x आ रहा है, और y is equal to, में, एक बार, क्या है, माइनस का x आ रहा है, ठीक है, तो it means क्या आ रही है, आपके पास value, अलग-अलग आ रही है, डिश्टी नेक्ट आ रही है, आप देखो, हमने क्या किया था, यह हो गई, अब हम क्या करेंगे, second case में मैं क्या करूंगी, check करूंगी, check कि जो आपका solution आ रहा, check solution, is node, और कश्प, और conjugate, ठीक है, हम क्या देखेंगे, कि वो क्या दे रहा आपको, वो आपको क्या दे रहा है, check जब करते हो, तो आपको यह देखना है, कि वो node given है, या आपको, जो उसका tangent है, यहाँ पर जो solution आ रहा है, वो किस चीज़ का रहा है, tangent, at origin, tangent at origin, ठीक है, मैंने जो पिछे वीडियो में बताया था, कि node जो होता है, वो कब होता है, अब देखो, हमारे पास तीन चीज़ होती है, फिर से रिपीट हो रहा है, नोड, कश्प, और यह होता है, conjugate, ठीक है, नोड कब होगा, जैसे कि माल लीजे आपके पास यह, एक कर्व ऐसे ड्रोर है, एक कर्व आपका ऐसे ड्रोर है, तो जो इन दोनों के उपर tangent ड्रोर है, यानने एक ड्रोर है, एक ऐसे, तो दोनों जो टैंजेंट है, वो अलग अल लग अलग है, एक यह है, और एक यह है, ठीक है, तो यह जैसे कि यहां पर क्या रही है, बड़ प्लस आ रही है, और एक माइनस एक सारी है, इस तरीक्ये से जब आता है, तो हम क्या कहेंगे कि नोड है, जहां पर नोड क्या, जहां पर हमारा जो टैंजेंट गिर रहा है, ट तो उसे हम क्या कहते हैं और कंजूगेट भी बोल सकते हैं तो उसे लोड बोलेंगे जब वाई की वैलिए डोलों अलग-अलग आती है तो हम उसे क्या बोलेंगे वो क्या शो करता है नोड को ठीक है और इस यह दी वाई की वैल्यू जो है यह जो टैंजेंट है एट ओरीजन पर टैंजेंट एट ओरीजन have same value then then कश्प create ठीक है तब क्या बोलेंगे हम कश्प बोलेंगे क्या बोलेंगे तब हम कश्प बोलेंगे कैसे देखो अगर y की वैल्यू जीरो आ रही है दूसरी भी y की वैल्यू अगर जीरो आ रही है वैल्यू तो शेप वैल्यू तो क्या रही है आपकी सेम आ रही है इसके हम क्या बोलते हैं कोइंसीडेट बोलते है कुअसाइट sorry कोंसाइट बोलते है क्या बोलते हैं क्वान मतलब दोनकी दोनों की वैल्फिया वो सेम आती है वो कैसे दखो डाग्राम से पता चल जाएगा एक कर भीए एक है एक कर भी से और हें बोलते हैं रहें तो такие स्मेश में रहे हैं तो तोस्ते कोंचाइड क्याते हैं मतलब एक ही टैंजेंट गिर रहा अननतर क्ष्प अगर याद ना रहे तो क stri危ous कोंचाइड क्षप कोंå साइड करिंग ठीक है अगर कौंसाइड होगा है तो हम क्या στο भुरें गिरता ही नहीं है कोई करड़ मेरे यहां है कर मेरा कर रहा है तब जो क्या रहाता है अगर रहाता है फिसे हम क्या बोलेंगे चीज़ें तिक हमारी यह होगे अब देखो यहां पर एक बात बात रहें पर रियल होना चीज़ है अगर रियल हो ठीक है तब आपका क्या होता है यह नोड कर्ष्प और चेक करने हैं लेकिन यह दो स्टेप करने से मुझे नेचर तो पता चल जाएगा लेकिन कनफर्म नेचर जो है वो मुझे कब पता चलेगा जब मैं वाय क्यों सोल्व करूंगे ठीक है यहाँ पता चला कि यहाँपर डिश्टीड आ रहे है तो आप क्या लिखोगे जो है आप क्या लिखोगे अगर डिश्टी नेक है तो यह क्या कर शो करता है यह क्या होगा नोड को शो करेगा नोड होगा या फिर या फिर क्या होगा कि अगर यह नहीं और कंजूगेट ठीक है और कंजूगेट ठीक है और लगा कि आपको कंजूगेट जरूर लिखना है कि या तो वह नोड होगा या फिर कंजूगेट होगा के साथ लिखना आगर आपको पता चलता है कि कश्प भी हो सकता है और वह कंजूगेड करेंगे टिक है इससे मुझे यह पता चला कि मुझे दो तो चीज तो confirm है कि यही होगी ठीक है आप देखो next में क्या है जो third solution में करूंगी उसका third point क्या लिखते हैं वो देखो तो देखो अब हम क्या करेंगे यह चेक करने के लिए अब जब conjugate होगा ना उसमें क्या आता है imaginary पार्ट आता है यह तो पता ही आपको conjugate में क्या आता है imaginary अब चेक करते हैं अब हम क्या करेंगे थर्ड स्टेप में यह लिखेंगे थर्ड स्टेप जो होता है ठीक है चेक अगें फर्स्ट इक्वेशन इन विच जिसमें थ्री स्टेप करने इन विच एलिमिनेट बिग्री ओफ थर्ड एंड हाइस्ट बिग्री ओफ कर तीक है यह और क्या करेंगे कालीमे क्याट्रिक वुश्ट कहां ही और क्या थर्ड खाल लिख देखो इसमें eagle है चेक फॉस्ट इक्वेशन इस परका को चेक करना रही थीक है एक तो या तो हम नोर्मल ही चेक कर लेते हैं थीक है दूसरा क्या है कि या तो eliminate कर दो जिसकी 3rd degree आती है उसको eliminate कर दो वो भी बता दूगी कि कि किसमें आपको 3rd degree वालेको eliminate करना है या फिर highest degree जो होती है कर दो निकाल निकालके निकालके और y की यह x की value निकालनी है ठीक है होगे क्लियर एक बार तो मेरे यह आपके वाई की वैल्यू एक बार तो यह निकल गी लेकिन दुबारा में वाई की वैल्यू निकालनी है जिससे मुझे बिल्कुल कंफर्मेशन मिल जाएगी कि यह नोड है नोड कंजूगेट ठीक है अभी तो यह दो के उपर हो जा हुआ ना फिर एक के कंफर्म हो जाएंगे ठीक है अब देखो कैसे करना है अब देखो क्या करेंगे हैं अब हमारे पास यह एक्वेशन आगए अब मैं पर्ष्ट एक्वेशन को दुबार से करती हूँ यह आपको थोड़ा सा माइंड में रखना पड़ेगा कि कि इसके अंदर क्वाडिटिक कर लेकिन आपको एच्छे से कपार क्लिए रहने यहां एक्स माइनग रहेगा तो यहां क्या देगा एक्स रूर्ट है यग कंजूगेट है भो देखो कंजूगेट कब होता सबल्सक्रा इमेजनली पार्ट इमेजनली पार अगर होता तब वो कंजूगेट की प्रोपर्टीगों आप देखो यहां पर रूट के अंदर जब तक दोनों ना उना तब तक आप यह नहीं कह सकते कि वह क्या है इमेजनरी है ठीक है रूट के अंदर अगर दुनों नेगिटीव होना एक पोजुटिव एक नेगिटीव हो बना इट मिन्स किया वह रियल की प्रोपर्टी को शो कर देखते हो तो वो क्या देगा आपको वो क्या मैशुटिव एक रियल वैल्यू देगा ठीक है पोजुटिवर मैल्यू देगा याद रखने का तरिक्का यही एक कि अगर दुनों नेगिटीव हो तभी आपका इमेजनरी वैल्यू देगा रूट के अंदर आपको ये बात त तो दुन्हों माइनस में होंगे अंदर वाले तब तो A 있는 finding और रूट A square plus में X का square इस तरीक़्े से आपको क्या मिलती है दो value मिल रही है ठीक है हो गया अब देखो दो real value होगर आपको मिल रही है इड मींस क्या है मैंने अभी बताया कि यहाँ पर यह लोना चाहिए नोड के अंदर और दोनों ही अलग अलग है एक बार प्लस आ रहा है एक बार माईलस आ तो यह क्या है यह क्या कंफर्म करता है कि दिस जे नोड जो टेंजेंट एट ओरीजन में वो क्या होगा आपका नोड की प्रोपर्टी को फोल्ड करेगा तो देखो तो यहां पर क्या निकल रही है टू रियल ब्रांच ठीक है टू रियल ब्रांच टू रियल ब्रांच ठीक है टू रियल ब्रांच ठीक होग दापकर एग्जिश्ट नियर दा ओरीजन टू रियल ब्रांच ठीक है तो इसका जो नेचर है वो क्या होगा आपका नोड को ही शो करेगा क्लियर है सबको यह कोशन बिलकुल अच्छे से समझ आ गया होगा ठीक है तो यह हमें थार्ड स्टैप करने हैं अब यह देखो ना तो मैंने यहां पर सब्सक्राइब करने की जरूरत पड़ेगी तो देखो नेक्स जो कोशन है इसको पता तो चली गया इस सारे कोशन होंगे ठीक है अब देखो यह जो चीज है यह है यहीं रखी रहने देना चाते हो ताकि आपको एक एक श्पैक्ट यहां से देखके करवा सब्सक्राइब को देखो नेक्स जो है इकवेशन ओफ ता कर्व आपका जो सेटिंड है दा इकवेशन ओफ कर ठीक है इकवेशन ओफ कर इस एक्स की ती प्लस वाइदी इसके केस में मुझे करने की जरूरत है या नहीं वो देखना है मुझे इसके केस में हम एलिमिनेट करेंगे ऐसा क्यों क्योंकि देखो एक्स की 3 भी है य की 3 भी है क्लियर है इस पर ही केस अगर आपको दे लिया जाए तब आपको एलिमिनेट करना पड़ेगा एक को ठीक है और क्योब। रूट में इसको सोल परना थोड़ा सा मुशकूल हो जाता है ठीक है तो मैं क्या करोंगी 53 में इस एक क्योभ आले को क्या कर्ते हूंगी कि कर दोंगे ठीक है दोनों ही क्योभ है इस लिए मैं imitate करोंगे खेंग है, तो सबसे पहले तो अपना कोशन जोए लोज डिगरी टॉнокो चेक करते हैं लोज डिगरी ट्म को चैक करते हैं लोज लॉज डिगरी टॉप उसको चैक करते हैं तो रखगं तो सिर्फ एकस वाय ही है तो यह थी यह थी हुट्ए तो x y is equal to में क्या लेलेंगे 0 3 a x y x is equal to b 0 हो जाएगा और y is equal to b 0 हो जाएगा आप दो roots मिल रहे हैं दोनों ही roots क्या है आपके same है ठीक है दो roots जो है जो value आरी है आपकी वो क्या है same आरी है लेकिन है तो वाला भी लग्की यह x की value यह y की value हो it means क्या है आपकी x की यह y की it means आपको क्या मिल रहा है node मिल रहा है यह ठीक है आपको क्या मिल रहे है जो tangent होता है at origin पर वो r x is equal to 0 और y is equal to 0 तो आप यह line लिखोगे यहाँ से tangent at origin is x is equal to 0 and y is equal to 0 then roots इसीदा यह लिखो तो इसीदा यह लिखो is equal to 0 which are real and distant ठीक है यह क्या रहा है real be a distant act अलग भी आ रहा है ठीक है अगर यह real and distant act है तो यह क्या हरेगा origin जो है वो क्या हो सकता है node हो सकता है origin age node और दूसरा क्या हो सकता है conjugate ठीक है अब confirm मुझे करना है conjugate भी हो सकता है और आपका conjugate भी हो सकता है node भी हो सकता है ठीक है आप क्या दरोगे एक को eliminate कर दो तो मैं क्या करते हूं y की इसको eliminate कर देते हूं चाहे आप eliminate इसको भी कर सकते हो क्योंकि दोनों ही value given है तो हम क्या करते हैं neglect कर देते हैं neglect eliminate या फिप neglect y की q अगर आप इस y की q को neglect करते है तो आपके पास क्या दर्थी है x की 3 minus में 3x a x y x x की 3 minus 3 a x y is equal to 0 ठीक है x की 3 को यहीं रहने देते हैं या क्या रह जया 3 a x y ठीक है आप देखो 1 x से तो 1 x कट रहा है तो x का square is equal to 3 a y आ रहा है ठीक है अब देखो x का square is equal to 3 a y आया अगर मैं y की value निकाल गूं यहां से तो क्या हो जाएगा x का square और यह 3 a यहां जाएगा और y की value यहां बचेगी ठीक है यह value आ गई अब मेरे पास देखो y की यह वाली value आ रही है अगर मैं इसको चेक करूं यह वाली जो value है वो मेरी क्या आ रही है real आ रही है यह क्या मेरी real है real value अगर आपकी value real है तो यह क्या show करेगा इसकी जो two branch है curve की two branch of curve जो है two branch of curve at origin वो क्या है real है two branch of the curve is real and distant है तो हम क्या कहेंगे कि यह क्या शो करता है प्रोपर्टी को उसी प्रोपर्टी को होल्ड करता है नोड की प्रोपर्टी को ठीक है तो आपको यह यह फाइल लिखती है प्रू ब्राउंज को पर इंचे रियल एंड मिस्टिए एट दैंड ओरीजिन इस नो ओरीजिन इस और यह हम क्या करेंगे लाश्ट में बीज़ देंगे तो क्लियर रहें मिने ख्याल से तो कोई डाउट नहीं इसमें ठीक है उसके बाद देखो नेक्स जो कोशन है थर्ड उसमें क्या किया है आपके पास कोशन दिया हुए है कि एक्स की पावर को देखो कोशन देखती हुआ तो हम क्या करेंगे इसको कैसे करेंगे यह देखते हैं हम सबसे पहले तो लोवेश्ट दीट टम को भी चैक करेंगे ठीक है देखो अब इसमें किया गय्यां क्या इंदर तो इसके अंदर हम क्या करेंगे दो कि अंधर को कि पहले किया करना है 2rd औरFirst और घ्रण तो नहीं नहीं है लिगन कि अखा यह नहीं है कि नहीं about क्वाड्रिटस का इक्वेशन बना कर सकते हैं तो इसमें मुझे क्या करना है इसको नगलाक्त करना है तो कैसे करे कि लिए हम सबस्ते हैं के आपको उसको पार सिंपलगdon का निकाल करेंगी आपको सब्स्सक्मान जो हुटता है मेरा क्या होता हैہ फॉ gen डिए ट्रम को देखते हैं, लोज ट्रम मेरी क्या है, यहांपर माइनस का 4X भाए, Y इक वाइज एक वैद्टो में 0 जाएगा, इसकी वैलू भी 0 और Y की वैलू भी 0, अब देखो आपको यहांपर क्या मिल रहे है, टैंजेंट जो मिल रहा है, टैंजेंट एट ओरीजन, वो वरमींड किया है औरीजन वह वह आपया मिना रही आपका नोड या फिर नोड और वहाँ चाने कि मुझे सबता बताता था प्रह स्टम्च में कर लिया आप क्या उसाता है यह जेक्जच में होता त्वा चैनल गरेखाब ऑसी और रिगऊन यहां तो आपको सुल्व करने के लिए आवब इससमीं क्या कहों बुद की किया है डोनों की इसमें पोर इस स्ट है उसमें क्या लिखोगे थर्ड स्टेब में हाईयर जो पावर है हाईयर पावर ओप टेंजेंट इज रिमूड ठीक है या किरा आप कह सकते हो एलिमिनेट ठीक है हम क्या करेंगे एलिमिनेट कर देंगे हाईयर पावर क्या कर देंगे एलिमिनेट कर देंगे जब हम अब आप यह देखो आपके पास एक्स की वैल्यू भी निकली और वाय की वैल्यू भी निकली तो हम क्या करेंगे वाय की जो है वो क्या कर देंगे रिमूव कर तो y की 4 को जो मैंने eliminate किया it means y की 4 हट गई तो क्या बचा आपके पास x की power 4 और minus में 4x y ठीक है is equal to में क्या हो गया 0 x की power 4 को यही रहने तो is equal to 4xy ठीक है यह क्या हो जाएगा निच्चे आजाएगा तो 4x हो गया यहां क्या बच गया x की power 3 बचे में 4 is equal to my y अब जो Y की value आ घ्या जीए वो क्या घ्या है रिया लाट तुरह जय जो तो आप लिखोगे यह जो Y की value आपकी आपके आपकि हो प्या रियल आज यह तो आपको यहां पर क्या तो यड़ह लिखना है यहां पर लिखना है links टेंजेंट एट ओरीज़न टेंजेंट एट ओरीज़न लिष्टिने क्या होगा आपका नोड होगा क्यों त्योंकि आपको मैंने अभी बदाया कि जब आपका अलग तो उसको क्या कोगे क्षाइ नोड कहो के थीक है जो नेक्स पोर्षन है किव्शन कौन सां में किस्ट में देखो यह से तरीके अब देखो इसमें क्या करना है हम इसमें कणे तरीकित यह देखिए कि हमें सबसे पहले क्या करना होता है हम क्या निकालते हैं are those क्येक लोवेस्ट डिगृट ट्रन को निकालते हैं अफ्टर ध्मंस्टे क्या जरते िक्वेटिंग जीरॉ ठीक है a y का square is equal to my minus b X か square . अब y का square को यही रहने तो minus kam b, x का square अगोन when a का a हो जाएगा अब हो जहाएगा अब यह square is equal to minus एक बार plus ka root आ रहा है और एक बार minus ka root आ रहा है इसका मतलब क्या है different root आ रहे है इसके इस में का strategy check नहीं करना वैसे और आभ sub constraint नहीं करना चाह Beim तो x को बार रख दो, ठीक है, तो यहां तो x की value के according change होगा, ठीक है, तो यह क्या है आपका, यह क्या देता है, tangent जो आपको कैसा देता है, tangent at origin are real and distinct, ठीक है, ठीक है, then origin कैसा होगा, origin should be node, or conjugate, ठीक है, यह हो गया मेरा second part complete, अब third case में मुझे क्या करना है, देखो, मैंने आपको बताया, सबसे पहले आपको quadratic equation कब लगाना है, जब आपकी बहुत लंबी equation दे रखी हो, तो आप quadratic लगा होगे, ठीक है, जिसके अंदर cube बगएर ना दे रखी हो, तभी तो quadratic लगेगी, square की form तो तभी बनेगी, ठीक है, दूसरा, higher degree को मुझे कब check करना है, कब eliminate करना है, जब x की power भी higher में हो, और same to same वैसी ही y की power higher में हो, तब मुझे eliminate higher degree को हटाना है, 3rd degree को कब अटाना है, जब y की भी 3 हो, और x की भी 3 हो, तब मुझे 3rd degree को eliminate करना है, अब यह 3 जो है, वो मेरे rule जो है, वो cancel हो चुगे, यह जो 3 है, वो मेरे rule, इस पर hold नहीं करते, तो मैं क्या करूंगे, इसको बिल्कुल सिंपल तरीके से solve करती हूँ, इसी को क्या करते है, y निकालने के लिए क्या करते है, जैसे a y का square यही रहने देते है, वहाँ चला जाएगा, आपका क्या हो जाएगा, x की 3, और minus में bx का square, ठीक है, आपको a निचे आजएगा, अगर y का square हो, तो यह आपर root आ जाएगा, ठीक है, अब y जो कल्ट में, अगर square common हो, और बाहर आ जाएगा, तो क्या आपका root, x minus में b, अपोन में a, और यहाँ पर plus minus, किसके according, जब root लेते हो, दूसरी तरफ, तब क्या आजाता है, plus minus आजाता है, ठीक है, अब मेरे पास यह equation आ रही है, मैंने आपको बताया था, starting में ही बता दिया था, कि जब root के अंदर, root के अंदर, दो ही राई- to minus में वोती है तब conjugate होता है, तब क्या होता है, conjugate होता है, यह थोड़ी सी fix है, जो mind में आपको खुद रखनी है, ठीक है, तब conjugate होता है, अगर एक भी अगर आपका plus में हो, जैसे यह हो जाए, ठीक है, तब वो conjugate नहीं होगा, तब वो not conjugate होगा, not imaginary होगा, इसके case मे कि और चाहने जब डोनों नेगीटीव आते हैं तो यहां पर एक तो फोजटीव और एक यहाँ नेगीटीव आ रहे हैं तो दोनों किया हो एंगीटीव नहीं आ रहे हैं इसका मतलब क्या है यह? डिप्रेंट और पिसटिर्ल also इन डिप्रिंव नेहीं डिकाए है सिर्फ इसको इतना ही बताना था तो यह ओरीजन कैसा होगा नोड को शो करेंगा इतना ही होजाए ठीक है कुछ भी नहीं है उसके बाद देखो नेक्ट जो कॉशन है इसका सिक्स्थ पार्ट यह देखो यह भी कॉशन नमर फिप्ट की तरह है इसमें क्या रखा है देखो ना हुआ है इसके अंदर सबसे पहले मुझे क्या करना है लोगा इसके बाद मुझे क्या करना है एकस के रहा है इसके X square ठीक है यह तो cancel हो गया Y की जगे पर क्या आ गया X का square और root में plus minus तो यह क्या आ गया A बर plus का X आ गया A बर minus का X आ गया तो roots जो है आपके tangent ठीक है जो roots आ रहे है tangent at origin is real and destiny मैं बिल्कुल object book की तरह नहीं लिखवाती ठीक है यह मुझे भी पता है लेकिन समझने का जो तरीका है वह बिल्कुल वही है और बनकि easy तरीके से समझाती हूँ क्योंकि लिखने का तरीका आप लिख सकते हो बिल्कुल object book का लिखने की ज़रूरत भी नहीं है जैसा मैं कर करना हमें कोई रट्टा थोड़ी रगाना है हमें तो समझना है अगर हमें कोई समझ आ रहे हैं तो हम लिख तो आराम से सकते हैं ठीक है अगर रियल एंड डिश्टिनेक्ट है उसके बाद मुझे क्या बताना है कि जो आपकी origin है वह क्या बनेगा origin is node और दिश्टिनेक्ट अगर है अब आपको चेक करना है कि वह नोड है या Conjugate है तो इसको भी अनिए करें तो तीसरा जो था इसकी सिंपल करना है, कैसे कि मान लिजए एक स्केर, य का स्केर, य को देखने से आइडिया लग जया होगा, कि कैसे स्केर, तो य का स्केर को यहीं रहने देते है, A कंसे양, x कंसे, mean wynाइ, 4x की, क्यों, पोग, upon नए, का स्केair, थीक है, सघस, किया का स्केर, कि य को यही नहीं देते हैं जाशेकुत इसके उपर ऊठा जाएगा। । अब मैं सघस का स्केर को मने लेती है तो ने यहां बाहर x का जाएगा, कि यहां veed último tsvy z ikot find wyn key की प्रोपर्टी को होडर अधर वाइस नहीं करता तो यह प्लस और माइनस है इत मिंस क्या यह किसट डिटो एक बर प्लस में आ रही है वैल्यों एक बर माइनस में अट है तो यह जो टैंजेंट है तो आप क्या लीख सकते हो यहां ठीक एक ओरिजन टू कर पार्सीज ठीक है जो ओरिजन इस रियल एंड डिश्टिन एक देन ओरिजन इस नोड तो ओरिजन कैसा बनेगा नोड प्रोपर्टी को फोल्ड करेगा ठीक है उसके बार देखो नेक्स्ट जो कोशन है इसका सेवन्थ और बुचा है आज रिद्व में डवल पॉयंट से रिलेटट सारे कोशन करेंगे को एक को ketchup और आपको यह से awake आपको यह equation दे दी, सबसे पहले तो मुझे lowest degree चेक हने, इसकी multiply कर देती हो, x की cube, plus में x y की square, is equal to ay का square, lowest degree जो हो किसमे है, इसके अंदर और इसके अंदर है, तो इसको ले लेती हो, ay का square, is equal to ay का square, y का square से cancel हो रहा है, यहाँ x बचरा देती है, तो x is equal to में क्या आया, a आया, ठीक है, एक x is equal to 0 माल लो, ठीक है, एक x की value तो ay आ चुपी है, और एक x की value जो है, वो क्या आ रही है, 0 आ रही है, तो अब हम इसको कैसे, oh सिक, मैंने गल्थी कर दी, क्योंकि, मैंने थोड़ा सा गल्थ कर दी है, इसको, कैसे, मुझे power total देखन होती है, तो यह भी 3 बन रही है, यह थी बन रही है, तो इसकी जो थैफक्र लोवर्ष कत थैस, यह जो है, वह आपका constant term थैस प्रक्रावेबल नहीं है, तो हम इसकी power को count नहीं करेंके, लेकिन x की power को count करेंगे न, तो a y का square is equal to में क्या होजाएगा जीरो तो वैल्यु आरी है लेकिन वही जीरो की आ तब जोँए होगा एट चाल जो ऑरीजइंट अडरीजन क्क्स को बनेगा क्षप क्या क्या कहता है कि कौन साइड होना चेहिए इड़ मweg या एक्सocratic वैल्यू आनगा यह सब्सक्राइब को चाहिए करना के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा आपको इसको सिंपली सोल्व करना है कैसे करेंगे एक्सकी क्यूब इस इकोल टू में A Y का स्केर ठीक है? अब Y का स्केर को उधर ले जाओ यहां X की Q को रहने दो इस इकोल टू में A Y का स्केर और यह हो जाएगा माइनस X Y का स्केर तो A माइनस X Y का स्केर को मन ले लो तो X की Q अब गोन में A माइनस X यहां पर आगे किसी चीज में बदर जाएगा रूट में अब देखो रूट में अगर आप लेते हो तो यहां पर प्लस और माइनस एक बर माइनस में यह वैल्यू आ रही है तो इट मेंस क्या है कि आपकी जो इमेजनरी पार्ट तो इसके अंदर आई नीरा ना इमेजनरी पार्ट जो आपका इसके अंदर आई नीरा तो आप हम क्या कहेंगे आप देखो आपको एक जीर यह बतानी है कि इसके अंदर जो आपकी वैल्यू आती है यह प्लस आ रही है यह माइनस आ रही है मतलब इमेजनर को शोर नहीं कर रहा तब आप क्या कोगे जो टू कर्व जो है तू कर्व पासिज थ्रोग ओरीजन इज कॉन साइब ठीक है दैन ओरीजन इज कश्म क्लियर है बस इतना ही हमें करना था अगर इमेजनरी आ जाता तो हम conjugate कर देते तो इमेजनरी जो हमाहा आया नहीं तो यह क्या शोर करेगा कश्म की प्रोपर्टी को होल्ड करेगा बस इतना ही था आज talks defenders की वीडियो में हम इतना ही करेंगे next वीडियो में लिए उसमनी जो 2 sud comment से रिलेटिड आपको aly Its में वह करेंगे मैंने आई मैंने तो पूरी कोशिस किये कि आपको अच्छे से समझ जा दे फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज मुझे कमेंट बोक्स में कमेंट कीजिए और मुझे बताइए थैंक यू है वे नाइस टेज बाई